जनवरी को देश में गणतंत्र दिवस मनाया जाएगा। गणतंत्र दिवस से पहले दिल्ली सरकार ने देश के शहीद वीर सपूतों को मुआवजा देने की स्वीकृति दे दी है। दिल्ली में arvind kejriwal के नेतृत्व वाली दिल्ली सरकार ने ड्यूटी के दौरान शहीद होने वाले सुरक्षा बलों के छह जवानों को एक करोड़ रुपया मुआवजा देने का ऐलान किया है। अभी हाल ही में दिल्ली सरकार के मंत्रियों की एक बैठक हुई थी, जिसके बाद इसे मंजूरी दी गई है। ड्यूटी पर शहीद होने वाले जिन वीर जवानों को दिल्ली सरकार ने मुआवजा देने का ऐलान किया है, उनमें captain Jayant Joshi, major Raghunath, ASI Om Prakash, Puneet Gupta, Praveen Kumar और एसआई राधे श्याम शामिल है। रेवेन्यू विभाग की तरफ से जारी लिस्ट में इन नामों के बारे में बताया गया है। इनमें सभी छह शहीद जवानों में दो जवान भारतीय सेना, दो दिल्ली पुलिस, एक जवान दिल्ली सिविल डिफेंस और एक जवान दिल्ली फायर सर्विस के शामिल हैं। रेवेन्यू विभाग की तरफ से कहा गया है कि साल 2016 में arvind kejriwal की सरकार बनने के बाद से ही सरकार ड्यूटी के वक्त शहीद होने वाले जवानों को सम्मान देने के लिए प्रतिबद्ध है। इसका लक्ष्य है कि शहीद होने वाले जवानों के आश्रितों पर आर्थिक बोझ को कम किया जाए और यह सुनिश्चित किया जा सके कि वो सम्मान के साथ जीवन जी सकें। रेवेन्यू मंत्री आतिशी ने केजरीवाल सरकार के इस निर्णय की प्रशंसा की है। आतिशी ने कहा कि डिफेंस कर्मी, Delhi police, paramilitary force, Delhi fire service, home guard और सिविल डिफेंस वॉलंटियर के अदम्य साहस को हम सभी सलाम करते हैं। यह मुआवजा इन हीरो के परिवारों के लिए है। वो बलिदान वो इस देश के लिए देते हैं वो अद्भुत है और यह हमारा कर्तव्य है कि हम उनके परिजनों के साथ खड़े हों। दिल्ली सरकार की मंत्री ने कहा कि शहीदों को मुआवजा देने से संबंधित इस योजना के तहत वैसे शहीद जवानों के आश्रितों को एक करोड़ रुपया दिया जाता है जो दिल्ली में रहते हैं या फिर वो दिल्ली में तैनात हों और ड्यूटी के दौरान जिन्होंने अपने प्राण न्योछावर किए हों।